नमस्कार, मैं हूं आचार्य भूषण कौशल। अब देखिए मैं आपको क्या लेकर आया हूं आपके लिए astro Tak में आपको बताने आया हूं। 2019 नया साल आपको बहुत बहुत मुबारक हो। और मुबारक तभी होगा जब आप अपने Lucky Number को अपनाएंगे, लकी कलर को अपनाएंगे, तो नया साल आपके लिए बहुत अच्छा जाएगा। तो आप मुझे देख रहे हैं astro Tak में, यूट्यूब में, और आप देख रहे हैं Facebook में। नया साल क्या होगा इसको पहले समझना चाहिए। नया साल 2019 अंग्रेजी का साल, अगर हम उसको पूरा पूरा जोड़ते हैं तो 2019 का 2 और 1 3, आ, 3 हो गया, दो two zero one nine, two और 0 तो 0 हो गया, 2 और 1 हो गया 3, 3 और 9 हो गया 12, 12 और 12 को जब जोड़ेंगे तो हो जाएगा 3, 3 यानी गुरु का अंक। अब देखिए गुरु का अंक है तो आपके लिए गुरु का अंक तो जो होता है वो 3 होता है और गुरु का रंग होता है पीला। तो कॉमन तौर पर यह समझा जाए कि 2019 में जो व्यक्ति पीले रंग का बहुत ज़्यादा प्रयोग करेगा वो उसके लिए लकी साबित हो सकता है, उसके काम बनेंगे। इसके अलावा जो 3 से जुड़ी हुई अंक है उससे भी उनका काम बनेंगे। 3 से जुड़े हुए, जैसे 3 नंबर, 6 नंबर, 9 नंबर, 3 से डिवाइड करेंगे, डिवाइड हो जाते हैं, तो 3 नंबर का बोलबाला रहेगा और 3 नंबर बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा। 3 से जो भाग दें और 0 हो जाए वैसा नंबर आपके लिए लकी होगा। ये तो कॉमन सी बात है, लेकिन हम आपको राशि अनुसार भी बता रहे हैं कि आपका कौन सा नंबर लकी होगा और कौन सा कलर लकी होगा जो आपके पूरे साल सुख समृद्धि, धन दौलत, ऐश्वर्य सब देगा, आपके लक को चमकाएगा, आपकी किस्मत को चमकाएगा और आपके जीवन में जो भी कठिन से कठिन समस्या आएंगी उसका हल निवारण होता जाएगा। मेष राशि, वैसे तो यूं तो मेष राशि का ऐसे तो नंबर 1 माना जाता है क्योंकि पहली राशि है और उसका स्वामी मंगल होता है। मंगल का जो अंक होता है वो 9 होता है, तो 1 और 9 तो लकी आपके लिए है ही है। इसके अलावा आपके लिए कहा जा रहा है कि मेष राशि वालों के लिए इस साल जो है वह 7 नंबर बहुत लकी होगा। 7 नंबर अगर वो अपनाएंगे तो उनको बहुत बड़ी सफलता मिलेगी हर काम में। 7 नंबर, 7 को, अब 7 का मतलब यह है कि अगर 7 आपको अपनाना है तो आप 34 नंबर अगर लेते हैं तो उसको जोड़िए तो 7 आ जाता है, तो, तो जोड़ करके 7 आना चाहिए, ये आप देखें। और आपका लकी कलर होगा हल्का लाल रंग, यानी चटकदार लाल रंग जो होता है ना हल्का वाला, वो वाला बड़ा सूट करेगा आपको। वो आप उसको अपनाइए। ज़्यादा से ज़्यादा वस्त्र, बेडशीट, कुछ भी नेम प्लेट कहीं भी बनाना हो, कुछ भी करना हो, इस कलर का इस्तेमाल आप ज़्यादा करें। वृषभ राशि, यूं तो वृषभ राशि का नंबर टू होता है, यानी दो नंबर राशि है। इसके अलावा वृषभ राशि का स्वामी शुक्र होता है, जिसका अंक होता है छः और उनके लकी होता है। लेकिन ये दोनों तो है ही है लकी, लेकिन इसके अलावा इस साल 2019 में वृषभ राशि वालों के लिए कहा गया है कि उनका पांच नंबर बहुत लकी होगा। पांच नंबर अगर वो अपनाएंगे अपने जीवन में इस साल, नए साल में, तो पांच अंक उनको बहुत लाभ देगा उनके हिसाब से। लेकिन आप बात करते हैं लकी कलर की। वृषभ राशि वालों के लिए वैसे तो गुलाबी रंग इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि वह उनके स्वामी शुक्र का होता है, लेकिन इस साल जो उनका अंक सबसे बड़ा लाभ देने वाला रंग होगा वो होगा नीला रंग, रॉयल ब्लू कलर। वो उनके लिए बहुत ही इस्तेमाल करेंगे, उस तरह के कपड़े पहनेंगे, उस तरह की बेडशीट होगी, उस तरह के पर्दे होंगे, हर चीज़ उस तरह के हो तो उनके लिए बहुत लाभकारी होगा, बहुत अच्छा रहेगा, जीवन बहुत सफल होगा। 2019 का साल उनका सुखपूर्वक खुशीपूर्वक बीतेगा। बात करते हैं तीन नंबर की, यानी कि मिथुन राशि की। मिथुन राशि का वैसे तो तीन नंबर की राशि है, लेकिन मिथुन राशि का स्वामी बुध होता है, बुध का अंक पाँच होता है, तो आपके लिए कहा गया है कि तीन और पाँच तो आपके लिए लकी है ही हैं। इसके अलावा आपके लिए इस बार का अंक जो है वो दो नंबर लकी है, टू, नंबर टू आपके लिए बहुत लकी रहेगा मिथुन राशि वालों के लिए। आप देखें कोई भी काम करें तो दो नंबर से करना, यानी एक और एक ग्यारह हो तो, तो भी दो ही बनता है, या आपके लिए कहा गया है कि आप अगर 20 लेते हैं तो भी टू जीरो टू ही बनता है। तो दो अंक आपके लिए बहुत लकी रहेगा। दो अंक का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें तो आपके जीवन में बहुत बड़ी सफलता मिलेगी। कोई भी चीज़ खरीदें तो डबल में खरीदें, कोई भी चीज़ अपने घर में रखें तो डबल में रखें, तो आपके लिए बहुत तरक्की होगी। और आपका शुभ रंग तो आपने बता ही दिया, तो अब यह है कि गुलाबी रंग के अलावा जो है जो आप अपनाएं तो बहुत ही अच्छा रहेगा। लेकिन बात करते हैं अब चौथी राशि कर्क राशि। कर्क राशि यूं तो उसका जो स्वामी होता है कर्क राशि का चंद्रमा होता है और उसका अंक दो होता है और वैसे वो चार नंबर राशि होती है, लेकिन उसका मूलांक के अनुसार अगर देखा जाए तो कौन सा नंबर लकी होगा चंद्रमा के लिए? भाई कि हरदम चंद्रमा के लिए बृहस्पति ग्रह शुभ होता है, उनका तीन नंबर बहुत लकी होगा और तीन अंक जो है बहुत लकी के साथ साथ आप तीन नंबर की कोई भी चीज़ अपनाएंगे तो आपके अच्छा रहेगा। लेकिन जहां तक सवाल रंग का है, वैसे तो सफ़ेद रंग उनका होता है, क्रीम कलर उनका होता है, लेकिन इस बार की जो कलर है वह उनके लिए कहा जा रहा है कि डार्क रेड कलर उनके लिए बहुत सूट करेगा, उनके लिए जीवन में सुख शांति उत्साह लाएगा, बहुत लकी साबित होगा। ये तो इसको अपनाना पड़ेगा। पांच नंबर यानी सिंह राशि। सिंह राशि का यूं तो स्वामी सूर्य होता है, सूर्य का अंक एक होता है और सूर्य पांचवी राशि होती है, पांच और एक लकी तो है ही है, लेकिन आखिर इस साल उनका Lucky Number क्या होगा? सिंह राशि वालों के लिए कहा गया है उनका Lucky Number जो है वह चार होगा और चार वक्त से अपनाएंगे तो चार उनके लिए बहुत जीवन में सफलता प्राप्त करेगा और चार जो है आगे बढ़ाएगा। और उनका लकी कलर होगा लाल, लाल बहुत गहरा लाल, लाल उनके लिए बहुत Lucky कलर होगा, अपनाएंगे जीवन में सफलता मिलेगी, बहुत अच्छा रहेगा। कन्या राशि, यूं तो राशि नंबर छह है, छह अंक तो है ही है उनका लकी, लेकिन बुध उसका स्वामी है, पांच नंबर भी लकी है। लेकिन इस बार कन्या राशि वालों के लिए कहा जा रहा है कि बारह नंबर यानी दो या तीन, तीन नंबर लकी होगा, उनको तीन नंबर अपनाना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। उनके लिए कलर के हिसाब से कन्या राशि वालों के लिए हरा कलर बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत आगे बढ़ाएगा आपको। लेकिन आप गुलाबी वस्त्र धारण करें, गुलाबी इस साल का नए साल का नया कलर आपके लिए नया Lucky कलर होगा, बहुत अच्छा रहेगा। बात करते हैं तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए कहा गया, यूं तो उनका स्वामी शुक्र होता है जिसका अंक छः होता है और वो सात नंबर की राशि होती है, लेकिन इस बार उनका मूलांक के अनुसार देखा जाए तो इस बार उनका एक नंबर लकी होगा। और एक नंबर मतलब सूर्य का होता है, सूर्य को जल चढ़ाएं तो अच्छा रहेगा। और आपके लिए लाल के साथ साथ जो ऑरेंजिश रंग होता है, ऑरेंज कलर जो है वो उनके लिए बड़ा सूट करेगा। इस साल उनका Lucky कलर वही होगा, उससे उनके काम बनेंगे। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि जो आठ होता है और उनका मूलांक जो, जो स्वामी मंगल, और मंगल का नौ अंक होता है लकी, तो नौ तो है ही है, और वो तो इसलिए इसके अलावा उनके लिए इस साल जो होगा वो होगा आठ नंबर लकी, और आठ नंबर अपनाएंगे तो जीवन में बहुत सफलता प्राप्त करेंगे। और उनका Lucky कलर होगा ऑरेंज कलर, और अपने जीवन में ऑरेंज कलर को अपनाने से उन्हें उनका भाग्य अच्छा चमकेगा, किस्मत चमकेगी। बात धनु राशि की, गुरु स्वामी है, तीन अंक है उस हिसाब से, लेकिन गुरु का इस साल का नया अंक जो लकी अंक है वो है नौ नंबर। नौ नंबर का प्रयोग करके वो जीवन में बहुत बड़ी सफलता प्राप्त करेंगे और आगे बढ़ेंगे। धन दौलत ऐश्वर्य उससे आएगा नौ नंबर से। इसके अलावा आपको पीले, पीले रंग का प्रयोग ज़्यादा करना है और आप गुलाबी रंग का भी प्रयोग कर सकते हैं। बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि स्वामी शनि होता है, अंक आठ होता है उनका, लेकिन इस साल हम उनको अंक जो दे रहे हैं लक के हिसाब से वो दे रहे हैं छह नंबर। उनके प्यार के लिए, रोमांस के लिए, शादीशुदा दाम्पत्य जीवन के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। छह नंबर को अपनाएं और आगे बढ़ें और उनके लिए बहुत आगे बढ़ेंगे। लेकिन उनका Lucky कलर क्या होगा? उनका Lucky कलर होगा कत्थई रंग। कत्थई रंग का वो प्रयोग करेंगे तो वो बहुत आगे जाएंगे, बहुत आगे जाएंगे। तो आप ये कत्थई रंग का प्रयोग करें, माने रेड और काला मिला करके जो रंग बनता है वो उसका प्रयोग करें। इसके अलावा बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि स्वामी शनि होता है, आठ नंबर वैसे होता है लकी उनके लिए, लेकिन इस बार उनको नंक, हम लकी अंक गणना के हिसाब से दे रहे हैं तीन। तीन यानी कि जो तीन नंबर होता है वो गुरु का होता है, और गुरु का इस साल भी तो पीला रंग अपनाएंगे तो अच्छा रहेगा। Lucky कलर पीला होगा कुंभ राशि वालों के लिए और आगे बढ़ेंगे। लेकिन काले रंग से जरा दूर रहें, नीले रंग से दूर रहें तो अच्छा रहेगा। मीन राशि, मीन राशि बारहवीं राशि, ऐसे तो तीन नंबर उनका लकी होता है, लेकिन उनके लिए कहा गया इस साल का जो लकी अंक होगा वो होगा उनका नौ नंबर, नौ नंबर का प्रयोग ज़्यादा करेंगे तो अच्छा रहेगा, आगे बढ़ेंगे, बहुत ही आगे चलते चले जाएंगे और नौ नंबर से उनको बहुत बड़ी सफलता मिलेगी। कलर के हिसाब से देखें तो उनके लिए कहा गया है कि वह सफ़ेद रंग अपनाए तो बहुत अच्छा रहेगा। व्हाइट कलर उनका लकी कलर होगा और काम बनेंगे, पैसे धन दौलत आएंगे, व्हाइट कलर से आपके काम बनेंगे। तो इस तरह से आपने जाना सभी राशियों के अनुसार कि आपका Lucky Number क्या होगा, लकी कलर क्या होगा, ये सब अपनाएं और अपने जीवन को सुखी बनाएं। 2019 बहुत बहुत एक बार फिर से आपको मुबारक हो और मुझे इजाज़त दें। नमस्कार, राम राम। astro tak में बने रहना।